Hello friends, welcome to my channel. मेरा नाम विनीता है और मैं इस वीडियो में आपसे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाली हूँ। अगर आप एक लेडी हैं और आपके बच्चे छोटे हैं और आप फर्दर कुछ Study करना चाहती हैं या फिर आप किसी कॉम्पिटिटिव exam की Preparation कर रही हैं या फिर आप अपने लिए कुछ टाइम निकालना चाहती हैं कि आप अपनी लाइफ में कुछ आगे कर सकें, सेल्फ डिपेंडेंट बन सकें और आपके बच्चे छोटे हैं, आप टाइम मैनेज नहीं कर पा रही हैं, तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होने वाली है। एंड सेकंड, इस वीडियो में मैं जो भी आपसे शेयर करने वाली हूँ वो अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से शेयर करने वाली हूँ, because मेरी बेटी अभी छोटी है, मेरी बेटी अभी two years and ten months के अराउंड की है एंड मैंने अभी SSC CGL 2018 का exam क्लियर किया है। जब मैंने SSC CGL 2018 का प्री का exam दिया था उस टाइम पर मेरी बेटी अराउंड टेन मंथ्स की थी एंड जब मैंने mains का exam दिया था उस टाइम पर मेरी बेटी अराउंड थर्टीन मंथ्स की थी। तो मुझे पता है कि exam की Preparation करते हुए हमें कुछ प्रॉब्लम्स का, कुछ चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है, कुछ चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं। उन चैलेंजेस से किस तरीके से हमें ओवरकम करना है, इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं। तो फर्स्ट मैं बात करूँगी कि अगर आपको कुछ भी अपनी लाइफ में आगे करना है, सेल्फ डिपेंडेंट बनना है, अपने लिए एक जॉब सिक्योर करनी है, तो आपको अपने आप को मेंटली स्ट्रॉन्ग बनाना पड़ेगा। पहले आपको ये समझना होगा कि बेबी के साथ Preparation करना थोड़ा टफ है, डिफ़िकल्ट है, बट डिफ़िकल्ट का मीन्स ये बिल्कुल भी नहीं है कि आप कर नहीं सकती हैं, आप कर नहीं पाएंगी। डिफ़िकल्ट का मीन्स है कि आपको थोड़े एफर्ट्स ज़्यादा लगाने पड़ सकते हैं, आपको थोड़ा टाइम लग सकता है, बट अगर आपने अपने मन में ठान लिया है और अगर आपने डिसाइड कर लिया है कि आपको करना ही है, तो आप डेफिनेटली अपने गोल्स को, अपने टारगेट्स को अचीव कर पाएंगी या अपनी लाइफ में सक्सेसफुल हो पाएंगी। एंड सेकंड, आपको ये भी अपने माइंड में ध्यान रखना है कि आप कोई सुपर वुमेन नहीं है। अगर आप पढ़ाई को टाइम देना चाहती हैं तो आप ये बिल्कुल भी गिल्ट फील मत करिए कि आप दूसरी चीज़ों को उतना अच्छे से मैनेज नहीं कर पा रही हैं। आपको थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ तो कहीं करना पड़ेगा। अगर आप Study करना चाहती हैं, अपने बेबी की टेक केयर अच्छे से करना चाहती हैं, तो आपको दूसरी चीज़ों में थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ कर लेना है। मीन्स आप बेबी को फर्स्ट प्रायोरिटी पर रखिए, Study को सेकंड प्रायोरिटी पर रखिए और फिर जो अदर चीज़ें हैं, householdchores हैं या कुछ अदर चीज़ें हैं, उनमें जो नेसेसरी है वही आप करिए। जिन चीज़ों को आप अवॉइड कर सकती हैं उनको थोड़ा अवॉइड करके चलिए, because आपके पास भी ट्वेंटी फोर आवर्स हैं, जो अदर एस्पिरेंट्स हैं उनके पास भी ट्वेंटी फोर आवर्स हैं, बट आपको अपने दिन का मैक्सिमम टाइम बेबी को देना पड़ता है, तो आपको कहीं ना कहीं थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा और इसमें कुछ भी गलत नहीं है।
अगर आपको लगता है कि आप दूसरी चीज़ों के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करके कुछ गलत कर रही हैं या आपके मन में गिल्ट फील होता है तो आप उसको छोड़ दीजिए। ये आप कुछ अच्छा करने के लिए कर रही हैं, आप अपनी Study को टाइम दे रही हैं, आप अपने बेबी को टाइम दे रही हैं। ये गिल्ट आप अपने मन से पूरे तरीके से निकाल दीजिए। एंड सेकंड, आपको अपनी Preparation के दौरान कॉन्फिडेंट रहना है। आपको ये ध्यान रखना है कि हर एक स्टूडेंट के अपने स्ट्रगल हैं। अगर टेन थाउजेंड वैकेंसी किसी भी गवर्नमेंट exam में निकलती हैं और उसमें टेन थाउजेंड स्टूडेंट सेलेक्ट होते हैं तो उनमें से फाइव थाउजेंड या सिक्स सिक्स थाउजेंड स्टूडेंट्स ऐसे हो सकते हैं जो कंटिन्यूस पढ़ाई कर रहे हैं, जो रेगुलर स्टूडेंट हैं, जिनको फैमिली सपोर्ट भी है। बट थ्री या थ्री थाउजेंड या फोर थाउजेंड स्टूडेंट्स ऐसे भी होंगे जिनके अपने अलग स्ट्रगल्स हैं, जिनकी अपनी प्रॉब्लम्स हैं, किसी के पास मनी नहीं है, किसी के पास टाइम नहीं है, जो अभी जॉब में रहते हुए Preparation कर रहे हैं या फिर किसी के पास फैमिली सपोर्ट नहीं है। तो इस तरीके से अपने स्ट्रगल्स को ओवरकम करते हुए उन्होंने ये जॉब ली है। तो आपको भी उन थ्री थाउजेंड या फोर थाउजेंड में से एक बनना है। अपने स्ट्रगल से, अपनी प्रॉब्लम से किस तरीके से ओवरकम करना है आपको सीखना है। तो अब आपके पास सबसे बड़ा स्ट्रगल ये है कि आप टाइम किस तरीके से मैनेज करें कि आपको अपनी Study के लिए टाइम मिल जाए। इसके लिए आप सबसे पहले ये वीडियो को यहीं पर पॉज कीजिए, पेन और पेपर उठाइए, उस पर अपना मॉर्निंग से लेके इवनिंग तक, नाइट तक अपना रूटीन लिखिए। आप किस टाइम पर उठती हैं, किस टाइम पर सोती हैं, बीच में आप क्या करती हैं, आपको कितना टाइम दूसरे कामों में देना पड़ता है, ये सब आप अपना एक पेपर पर लिख लीजिए। फिर अपने बेबी का रूटीन लिखिए, वो किस टाइम पर सोता है, किस टाइम पर उठता है। आपको ये ध्यान में रखना है कि जब भी आपका बेबी सोता है उस टाइम पर आपको अपना मैक्सिमम टाइम पढ़ाई को देना है। आपको अदर एक्टिविटीज़ में अपना टाइम नहीं देना है या दूसरे कामों में अपना टाइम नहीं देना है जब वो सो रहा है। तो आपको अपना Study रूटीन, आपको अपना time table इस तरीके से बनाना है जो आपका बेबी का स्लीप टाइम होगा उस टाइम पे आपको पढ़ना है। छोटे बच्चे मोस्टली टेन आवर्स सोते हैं, या तो कंटिन्यूसली रात को टेन आवर्स सो जाते हैं या तो रात को सेवन और एट आवर्स सोते हैं और टू या थ्री आवर्स वो दिन में सोते हैं। तो इस तरीके से मोस्टली टेन आवर्स छोटे बच्चे सो जाते हैं। तो आपको उन टेन आवर्स में सिक्स टू सेवन आवर्स आप अपने सोने का रखना है, बाकी थ्री टू फोर आवर्स आपको अपनी पढ़ाई का रखना है। मीन्स जब आपका बेबी सो रहा है तभी आपके थ्री आवर्स पढ़ाई के निकल जाएंगे। अगर आपका बेबी दोपहर में सोता है two P M to four P M या four P M to six P M, जो भी उसका स्लीप टाइम है, आप उससे पहले अपने घर का काम कंप्लीट कर लीजिए, जिससे आपको उसके सोने के टाइम पर कुछ भी काम नहीं हो, अलग टास्क नहीं हो, तो आप अपना वो टाइम पढ़ाई में प्रॉपरली दे पाएँ।
अगर आप बेबी के सोने के टाइम पर अराउंड थ्री आवर्स पढ़ लेती हैं तो आपकी मैक्सिमम प्रोडक्टिव Study उसी टाइम पर कंप्लीट हो जाएगी। फिर आप उसके जगने के टाइम पर टू टू थ्री आवर्स अगर अपने निकाल लेंगी, मैनेज कर लेंगी, तो आपका दिन का टारगेट कंप्लीट हो जाएगा। क्योंकि किसी भी exam के लिए अगर आप दिन में four to five hours productive study करती हैं तो आप उस exam को ईजीली क्रैक कर पाएंगी। अब हम बात करते हैं कि जिस टाइम पर आपका बेबी जगा है उस टाइम पर आप अपने बेबी को कुछ एक्टिविटीज़ में, कुछ गेम्स में इंगेज करके कैसे थोड़ा सा टाइम अपने लिए, अपनी स्टडीज़ के लिए निकाल सकती हैं। तो आपको अपने बेबी के इंटरेस्ट को पहले देखना होगा कि वो किन चीज़ों में ज़्यादा इंटरेस्ट लेता है, मीन्स किन चीज़ों में वो थोड़ा ज़्यादा टाइम तक इंगेज रह सकता है जिससे आप अपनी Study कंप्लीट कर पाएँ। जैसे आप उसको ड्राइंग करने के लिए दे सकती हैं, आप एक ड्राइंग के लिए बुक लीजिए, कुछ कलर्स लीजिए और उसको दे दीजिए। बच्चे ड्राइंग में काफ़ी लंबे टाइम तक इंगेज रह सकते हैं, जिससे आपको हाफ एन आवर या वन आवर अपनी Study के लिए मिल जाएगा। या फिर आप उसके लिए एक पेन और पेपर लीजिए और उसको अपने साइड में ही बैठा लीजिए, आप भी अपनी Study करिए और वो भी पेन और पेपर से थोड़े टाइम तक अपना टाइम पास कर लेगा। या फिर आप उसको थोड़े टाइम के लिए टीवी में कार्टून लगा कर दे सकती हैं हाफ एन आवर के लिए, और उस टाइम पर आप Study कर सकती हैं। या फिर आप उसको कुछ टॉयज़ दे दीजिए जिससे वो थोड़ा टाइम खेलेगा, जिससे आपको थोड़ा टाइम पढ़ाई के लिए मिल जाएगा। या फिर आप उसको साइकिलिंग करने के लिए दे सकती हैं। साइकिलिंग में भी बच्चे काफ़ी इंजॉय करते हैं। अगर आपके घर में उतना स्पेस है, वो साइकिलिंग करेगा तब तक आपके लिए हाफ एन आवर या वन आवर पढ़ाई के लिए निकल जाएगा। इस तरीके से कुछ छोटी-छोटी एक्टिविटी करने के लिए आप उसको देंगी तो आपको टू या थ्री आवर्स पूरे दिन में पढ़ाई के लिए आराम से मिल जाएंगे। मेरी बेटी जब मैंने पढ़ाई की तो वो काफ़ी छोटी थी, टेन मंथ्स की थी और थर्टीन मंथ्स की थी जैसे मैंने बताया। उसको फीडिंग कराती थी, जो जब मैं उसको फीडिंग कराती थी, मैं बैठती थी और उसको फीडिंग कराती थी, वो एक बार में आधे घंटे तक फीडिंग में इंगेज हो जाती थी और उस टाइम पर मैं पीछे अपनी बुक रख के पढ़ाई कर लेती थी। कई बार मैं ईयरफोन लगा के करंट अफेयर्स मैंने वीडियोज़ से कंप्लीट किया है, तो मैं ईयरफोन लगाकर अपना करंट अफेयर्स सुनती रहती थी और उसको फीडिंग कराती थी। तो इस तरीके से भी मुझे एक बार में हाफ एन आवर मिल जाता था। तो इस तरीके से आप अपना टाइम मैनेज कर सकती हैं। नेक्स्ट, आपको अपने घर में अगर आप अफोर्ड कर सकती हैं तो मॉपिंग के लिए, बर्तन के लिए, जो इस तरीके के काम होते हैं जो आप हाउस हेल्प से करा सकती हैं, तो आप हाउस हेल्प रखिए। इससे आपको काफ़ी हेल्प होगी। आपको लगेगा कि वन आवर या वन एंड हाफ आवर मेरा इन सब चीज़ों में जाता है, वो मैं खुद कर सकती हूँ। बट इन चीज़ों से आप फिजिकली टायर्ड फील करती हैं, जिससे आप उतना ज़्यादा पढ़ाई में प्रोडक्टिव नहीं रह पाएंगी। तो आप अगर अफोर्ड कर सकती हैं तो इन चीज़ों के लिए मॉपिंग, बर्तन के लिए हाउस हेल्प रख लीजिए, इससे आपको काफ़ी हेल्प होगी। नेक्स्ट, आप किसी भी फैमिली मेम्बर की भी हेल्प ले सकती हैं। जैसे अगर आपके साथ आपकी मदर इन लॉ रहती है या फिर आपके हस्बैंड थोड़े टाइम के लिए अगर फ्री रहते हैं तो आप उनसे भी हेल्प ले सकती हैं। आप कुछ टाइम के लिए बच्चे को उनको संभालने के लिए दे सकती हैं और उस टाइम पर अपनी Study कर सकती हैं। इस तरीके से अगर आप उसके सोने के टाइम पर थ्री आवर्स अपनी Study के लिए निकाल लेती हैं और उसके जगते हुए टू टू थ्री आवर्स निकाल लेती हैं तो आपका Study का फाइव टू सिक्स आवर्स का time table बन जाएगा। अगर आप फाइव टू सिक्स आवर्स अपनी Study को देती हैं तो वो किसी भी exam को क्लियर करने के लिए इनफ टाइम है। I think मेरी ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको कोई भी Study से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। मुझे लगता है कि मैं आपकी हेल्प कर पाऊँगी, क्योंकि मैंने भी बेबी के साथ preparation की है और exam क्लियर किया है, तो आपकी प्रॉब्लम से रिलेट कर पाऊँगी और उनको सॉल्व करने में आपकी हेल्प कर पाऊँगी। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, हेल्पफुल रही हो, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you for watching. Bye.